नियोजित शिक्षकों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। हाईकोर्ट ने शिक्षा विभाग और के के पाठक को हड़काया, कहा किसी भी हालत में किसी भी शिक्षक का नहीं जाएगी नौकरी। हो गया फाइनल, नहीं जाएगी नियोजित शिक्षकों की नौकरी। हाईकोर्ट के फटकार के बाद विभाग ने किया क्लियर। जी हां, बिहार के सरकारी विद्यालय में कार्यरत करीब साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षक के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। सक्षमता परीक्षा में शामिल नहीं होने या फेल होने के बाद नौकरी जाने के डर से डरे सहमे नियोजित शिक्षकों के लिए राहत भरी खुशखबरी सामने आई है। दरअसल विभाग ने दरअसल विभाग ने बिहार विद्यालय विशेष शिक्षक नियमावली 2023 के तहत सक्षमता परीक्षा पास करने वाले को राजकर्मी का दर्जा देने का आदेश निकाला था। इसके बाद शिक्षा विभाग के ऊपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली कमेटी ने सरकार से अनुशंसा की थी कि पांच बार परीक्षा में अनुपस्थित या अनुत्तीर्ण शिक्षक की नौकरी जा सकती है। इसके बाद शिक्षक आंदोलन करने लगे, उन्हें नौकरी जाने का डर सताने लगा, लेकिन अब नियोजित शिक्षक राहत की सांस ले सकते हैं। मामला हाईकोर्ट पहुंचा। नौकरी जाने के डर से सहमे नियोजित शिक्षक ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। समेंद्र बहादुर सिंह बनाम बिहार सरकार की याचिका केस संख्या सी डब्ल्यू जे सी उनतीस सौ बाईस बटे दो हज़ार चौबीस हाईकोर्ट में दायर की गई, जिसकी सुनवाई के क्रम में हाईकोर्ट ने शिक्षा विभाग को स्थिति स्पष्ट करने को कहा। इसके जवाब में शिक्षा विभाग की तरफ से हाईकोर्ट में शपथ पत्र दायर किया गया था। इस शपथ पत्र में शिक्षा विभाग ने कोर्ट को बताया कि सभी नियोजित शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा ली जा सकती है। इसमें उत्तीर्ण होने वाले शिक्षकों को बीपीएससी से नियुक्त शिक्षक के जैसा वेतन और अन्य लाभ दिया जाएगा, किंतु जो शिक्षक सक्षमता परीक्षा में शामिल नहीं होंगे या उत्तीर्ण नहीं होंगे वे स्थानीय निकाय शिक्षक बने रहेंगे। इसका अर्थ यह है कि अगर पास हो गए तो बीपीएससी शिक्षक वाली सुविधा मिलेगी और पास नहीं हुए अपने विद्यालय में नियोजित शिक्षक बने रहेंगे। किसी को भी निकाले जाने का परिकल्पना नहीं किया गया है। तो अब तक के खबरों में बस इतना ही। मिलेंगे नई खबर के साथ। नमस्कार, मैं दीपक कुमार, आप देख रहे हैं बिहार के सबसे लोकप्रिय न्यूज़ चैनल बिहार दैनिक को।